नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शिवांगी चैलेंज निउस 24 में आपका स्वागत है और आए रुख करेंगे आज की खबरों की ओर सामुदाएक स्वास्त केंद्र मौरानीपुर में कोवेड-19 की जाज कराने आये प्रत्याश्यों एवं एजेंटों ने उड़ाई सोसल डिस्टेंसिंग की धजियां आपको बता दें कि एक ओर जहां कुरोना महमारी कक्के हार निरंता जारी बना हुआ है तो वहीं आगामी 2 मई 2021 को होने वाली मदगड़ना को लेकर सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के आदेश किये गए हैं कि बिना कोवेड-19 की जाज के किसी को मतगड़ना इस्थल में प्रवेज़ नहीं दिया जाएगा जिसके चलते प्रत्याशियो वा एजेंटों की शामुदा एक स्वास्त केंद्र मौरानीपूर में अच्छी खासी भीड देखने को मिल रही है तो वहीं उक्त लोग सोसल डिस्टेंसिंग की धजियां उडाते नजर आए जानकारी के अनुसार मौरानीपूर तैसील में त्रियस्तरिय पंचाय चिनाओं की मतगड़ना दो मई 2021 को होनी है सासंद्वार मतगड़ना इस्थल के अंदर वही लोग जा सकते हैं जो कुरूना नेगेटिव है इस आदेश के बाद सामुदाइक स्वास्त केंद्र मौरानेपूर में प्रत्याशिवा उनके एजेंटों की भीड की जाच कराने के लिए उमर पड़ी सामुदाइक स्वास्त केंद्र में सोसल डिस्टेंसिंग की धजियां उडाई जा रही है इसमें अगर कोई भी कोरोना पॉजिटिव संक्रमण पाए जाता है तो मुस्किल बढ़ जाएगी कुछ लोग दलाल के माध्यम से बिना जाच की ही नेगेटिव रिपोर्ट बनवाने के लिए चक्कर काट रहे हैं लेकिन शाचन की सक्ती के आगे उनकी एक नहीं चल पा रही तो वहीं सरकार द्वारा बार बार अपील की जा रही है कि दो गजदूरी मास्क है जरूरी कहीं भी पालन होता नहीं दिखाई दिया ये लोग वो हैं जो इस महामारी में खुद वापने परिवार की जान जोखिम में डाल रहे हैं मवरानीपोर्ट से संजीब तिवारी की रिपोर्ट क्यों यहां पर परिशाई दो नहीं आपको नहीं कोई परिशानी नहीं अच्छे से बो रहा है ठीक करना में आपका घिरालाल कुस्वा घ्राम पचोरा अब अस्पताल किसलिए आए हो इसलिए आए है कि यहां ज्यादा भीड है वह एक दू कॉंटर और बढ़ना चाहिए अच्छा तो आप एजेंट है आजी आप कोरोना कि जाच कराने आए हैं यहां समस्य से भीड की है खा कर दो आए हैं आए हैं समस्ता है यहां समस्ता है आए है यह ताया मया जगव एजे आप है है और इसलिए मैं जाए है अच्छा